तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे मलेशिया ग्रांड रूबेल टी टेन मुकाबला जो खेला जाएगा MKP VS ACT के बीच मुकाबला खेला जाएगा। देखा जाए सीरीज में MKP की team एक मुकाबला खेल रखी है, ACT की team न्यू खेलने वाली है। कल इसी सीरीज का दो मुकाबला हमने कवर किया, दोनों को दोनों mini GL ultra clean sweep गया, लेकिन इस सीरीज में बहुत बड़ा लोचा है और बहुत बड़ा देखा जाए तो फिक्सिंग का असर चल रहा है। चलिए उनके बारे में भी बात करते हैं। हालांकि हम लोगों के लिए मैच काफ़ी शानदार जा रहा है, लेकिन फिक्सिंग जो चल रहा है वो काफ़ी धमाकेदार वो भी चल रहा है। इन्वेस्ट क्या करना है नहीं करना है, जब तक मैं टेलीग्राम पे अपडेट ना करूँ अपने मन से मत करना मेरे भाई, नहीं तो बहुत बड़ा लॉस भी हो सकता है। इसलिए हमारे बातों का अनुसार चलो, एक मैच से पूरे फैंटेसी खत्म नहीं होती, बहुत सारे मैच हैं। अगर यदि मुझे लगा कि मैच काफ़ी दिक्कतें हो सकती है तो स्किप भी कर सकते हैं, और लगा तो इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, और वैसा लगा तो कम इन्वेस्ट कर सकते हैं, कौन सा कॉन्टेस्ट खेलेंगे, यानी तमाम चीज़ें वो सिचुएशन के आधार पे हम लोग डिसाइड करने वाले हैं। तो मेरे भाई सबसे पहले अगर यदि आप इस मुकाबले की या पूरे सीरीज को हमारे साथ खेलना चाहते हैं तो हमारे Teligram channel को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी एक शानदार team बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है मेरे भाई सारा कुछ Teligram channel पे ही प्रोवाइड करता हूँ। तो जी हाँ मेरे भाई, ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट जो होता है वहाँ पर लिंक होगा। ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे Teligram channel चौवन के यानी चौवन हज़ार लोग जुड़े हैं, यहाँ पर आप भी जुड़ोगे बिल्कुल फ्री में team वगैरह हर अपडेट लेकर जा सकती हो। तो मेरे भाई MKP की team एक मुकाबला ऑलरेडी खेला और वन साइडेड हार गई, क्योंकि सामने की team बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। यहाँ से देखो मोहम्मद इमरान काफ़ी आक्रामक बल्लेबाज है, इनका करियर रिकॉर्ड भी काफ़ी बढ़िया है भाई, अर्धशतक भी है इनके नाम। ऐसाक खान पार्ट टाइम गेंदबाजी, फुल टाइम बल्लेबाजी, लेकिन ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पा रहा है। गुलाम मुर्तजा कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस होना चाहिए, दोनों चीज़ ये करता है, दोनों चीज़ इनका अच्छा है। नाबिद हसन की बात कि ये भी दोनों चीज़ करना चाहिए, वैसे गेंदबाजी कई कबार नहीं करता लेकिन दोनों चीज़ करता है। हालांकि बल्लेबाज थोड़ा आक्रामक है, यहाँ पर ग्यारह पे दस ही जड़ा। मोहम्मद टौफकी की बात की जाए, यहाँ से अट्ठारह का योगदान दिया मेरे भाई। बाकी आमिर खान ऊपर बल्लेबाजी करता लेकिन यहाँ पर नीचे इनको भेजा गया। इनकी गेंदबाजी क्या रही गेंदबाजी, पवनदीप सिंह यहाँ से दो बार डाला, विकेट लेस रहा। जी मुर्तजा एक ओवर में तेरह रन दिया। एम टॉफकी की बात के गजब की गेंदबाजी की भाई, इनके गेंद पे कैच भी ड्रॉप हुआ, इफ हकीम के गेंद पे भी कैच ड्रॉप हुआ था, तो थोड़ा सा देखना दिलचस्प होगा कि क्या इस मुकाबले में कर पाता है।
इनके अलावा दूसरा मुकाबला जो खेला गया, दूसरा मुकाबला यहाँ पर MKP की टीम विन कर जाती है। मोहम्मद इमरान 22 में 36, तीन चौके तीन छक्के की मदद से, और वैसे करियर रिकॉर्ड अच्छा है। मोहम्मद अतीफ अगर यदि विकेट कीपिंग नहीं करता मेरे भाई तो ये गेंदबाजी करेगा, याद रखना, ऑलराउंडर है। गुलाम मुर्तजा ये तो चौदह पे छियालीस जड़ दिया, छः छक्के की मदद से, क्या बल्लेबाजी किया। आमिर खान बहुत बड़ा प्लेयर लास्ट सीजन हुआ करता था और गेंदबाजी बल्लेबाजी टॉप ऑर्डर पर करता था, अभी पता नहीं बहुत ही नीचे ये अपने आप को आ रहे हैं। बाकी गेंदबाजी क्या रहे, गुलाम मुर्तजा, नवीद हसन, पी सिंह, तीनों ने दो दो ओवर डाला, बाकी ओवर जो बंटवारा हो गया यहाँ से देखा जाए। लेकिन मोहम्मद तो टॉफकी की बात की, जिस तरह से ये गेंदबाजी करते, स्पिन गेंदबाजी गजब का गेंदबाजी ये करता है मेरे भाई। सामने की टीम जो थी सैयद अजीज, अरसलान शबीर, दोनों को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा इनके गेंद पे। इकरामुल्लाह ये भी ऑलराउंडर है, कितना मौका मिलेगा। आमिर खान एक बढ़िया ऑलराउंडर ये भी प्लेयर है, लेकिन वही मौका पर निर्भर करता। मोहम्मद यासिर अली ये भी ऑलराउंडर के तौर पे ही खेलता है, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करता है, लेकिन किनका रोल क्या होगा वो टॉस के बाद ही पता चलेगा। ये हमारे भाई एसीटी की टीम न्यू है, उनके ऊपर बात करते हैं। चलिए कॉम्बिनेशन बॉक्स हम जाने का प्रयास करेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी शानदार तरीका से। तो दोस्तों ACT की टीम की तरफ से देखा जाए तो यहाँ से ई यूसुफ दो बार डालना चाहिए, डी अब्बास ये भी दो बार डालना चाहिए और डेथ में डालता है। सैफ अल हसन ये भी दो बार डालना चाहिए। तीन मेन गेंदबाज इनका यहाँ से हो जाता है। बाकी यहाँ से देखो किसी के ऊपर आप भरोसा नहीं कर सकते। एस हामिद हुसैन, इनका करियर रिकॉर्ड उतना खास है नहीं और आमतौर पे ज़्यादा गेंदबाजी किया नहीं। यहाँ से एस सैक ये गेंदबाजी कर सकता है, दो ओवर कंप्लीट, इनके पास अनुभव और इनका करियर रिकॉर्ड अच्छा है, तो इनके ऊपर हम लोग थोड़ा सा विचार करें। फिलहाल एम अतीफ के ऊपर गया हूँ जो कि MKP की टीम की तरफ से है, तो ये ऑलराउंडर की अगर यदि गेंदबाजी करने का आसार नहीं रहेंगे तो ड्रॉप भी कर सकते हैं। हसन मासूद यहाँ से कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस, बाएं हाथ का गजब का प्लेयर, इंटरनेशनल प्लेयर मान सकते हो और गेंदबाजी भी करना चाहिए हमें लगता है। यहाँ से देखा जाए विकेट कीपिंग में देखोगे तो कोई भी विकेट कीपर बढ़िया नहीं है, तो इसलिए एक भी विकेट कीपर को पिक नहीं करना चाहिए, लेकिन रूल के हिसाब से एक विकेट कीपर तो आपको लेना ही होगा। बाकी यहाँ से देखोगे ये सोहेल खान इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर भी चाहो तो जा सकते हो। बाकी यहाँ से मैंने गेंदबाज को लिया जो कि दो ओवर डालने हैं, थोड़ा गेंदबाजी कैटेगरी इनका अच्छा है। फिलहाल के लिए अभी ज़्यादा कुछ नहीं करना, आप ये टीम सेव करके रखो। कैप्टन की बात की जाए तो कैप्टन यहाँ से हसन मासूद ही होगा। तो इन्वेस्ट के लिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, टेलीग्राम पे जब तक अपडेट ना करूँ तब तक इन्वेस्ट मत करना। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए वीडियो के ही समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट अच्छा जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो।